रामप्रसाद विश्मिल को क्यू हुई थी फासी, क्यू हो गए थी अंग्रेज इससे परिशान। 11 जूर की तारीक इतिहास के पड़नों में दर्च है, यह तारीक भारतिय स्वतंतरता आंदोलन के लिए बहुत खास है। इस दिन स्वतंतिता सिनानी पंडित रामप्रसाद विश्मिल का जन्म हुआ था। इस नफरत को उन्होंने क्रांती के रूप में उप्योग किया। इन्होंने अपनी साथियों के साथ मिलकर काकोरी कांड को अंजाम दिया और 9 अगस 225 तरी 15 क्रांती कारियों ने व्रिटिश सरकार की खजानिक स्टेशन पर लूग लिया। इस गटना में रामप्रिशाद विस्मिल, असपाक उल्लाखान, चंदरशीखर आजाद और ठाकोर रौशन से मुख्य रूप से शामिल थे। इस गटना में अंग्रेजों ने 50 लोगों को गरफतार कर लिया और तेर साथ मुखत्मा चलाने के बाद अशपाक उल्लाखान, पंडित रामप्रशाद विस्मिल और राजजिंदर नाथ लाहिडी को 19 दिसंबर 1927 को फासी की सजा देती गई। फासी के समय विस्मिल के उमरे मात्रत 30 साल थी।